Inductive effect समझते हैं बच्चे, बहुत इंपॉर्टेंट फिनोमिना है प्लस वन के हिसाब से प्लस टू के लिहाज से भी। पूरी ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में काफ़ी सारे रिएक्शंस इससे फ़र्क पड़ेगा, इससे मतलब inductive effect का काफ़ी इफेक्ट पड़ेगा। बेसिकली inductive effect का मतलब क्या होता है? inductive effect है जिस टाइम पे हमारी कार्बन चेन के अंदर अगर हमारे पास मान लो कोई कार्बन की एक चेन चल रही थी और इसके अंदर कोई एक ऐसा कोई एटम आ जाए जिसके इलेक्ट्रोनेगेटिविटी कंपैरेटिव टू हाइड्रोजन बहुत ज़्यादा या कम हो, कंपैरेटिव टू हाइड्रोजन या बहुत ज़्यादा हो या कम हो, दोनों केसेस में inductive effect होता है। वो टाइप ऑफ inductive effect क्या होगा वो अलग बात है। ये बेसिकली अगर हम inductive effect की बात करें, ये परमानेंट इफेक्ट है। ये क्या है? परमानेंट इफेक्ट है। अगर हम इसकी बात करें, ये इसमें the process of displacement of sigma bond under the influence of some atom which is attached to the carbon chain, ठीक है, क्या हो रहा है? कोई हमारा सिग्मा बॉन्ड जो सिंगल बॉन्ड है वो शिफ्ट होगा, <clears throat> डिस्प्लेस होगा। किस वजह से? जो हमारी कार्बन चेन है उसके अंदर कोई एक इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम आ जाएगा। वो इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम क्या करेगा, या ज्यादा या कम, वो बाद में बात करेंगे, एक बारी पहले ज्यादा वाले के हिसाब से करते हैं। जैसे यहाँ पे हमने एक्स है, एक्स मेनली डिनोट करता है हमारे हेलोजन्स को। अपने को ये पता है भाई हेलोजन्स जितने भी हैं वो बहुत ज्यादा हाईली इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम होते हैं। तो ये जो इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम है वो क्या करेंगे, इसको, इस बॉन्ड को अपनी तरफ अट्रैक्ट करेगा, पोलर हो जाएगा ये बॉन्ड। जब पोलर होगा तो इसके ऊपर क्या हो गया, डेल्टा नेगेटिव। अगर डेल्टा नेगेटिव है तो इस कार्बन पे डेल्टा पॉजिटिव चार्ज आएगा। क्यों? इसका इलेक्ट्रॉन पेयर उठ के दूसरी तरफ शिफ्ट हो गया। अब यहाँ पे अगर डेल्टा पॉजिटिव होगा तो क्या करेगा, वो कार्बन एटम उठ के इसके साथ वाले कार्बन एटम के बॉन्ड को अपनी तरफ अट्रैक्ट करेगा कि नहीं, क्योंकि उस पर डेल्टा पॉजिटिव आ गया। बीइंग पॉजिटिव इन नेचर वो साथ वाले का नेगेटिव चार्ज को अपनी तरफ अट्रैक्ट करेगा। अब साथ वाले को करेगा लेकिन बहुत ज्यादा पॉजिटिव नहीं है, डेल्टा पॉजिटिव था, तो इसकी वजह से इसके ऊपर क्या आएगा, डेल्टा डेल्टा पॉजिटिव आ जाएगा, मतलब बहुत छोटा चार्ज, जो छोटा था उससे भी छोटा हो गया। लेकिन इतना एक वैल्यू पोजेस करेगा कि ये अपने साथ वाले कार्बन के बॉन्ड को खींचेगा आप अपनी तरफ। इसके वजह से क्या करेगा, ये वाला जो कार्बन है ये इस वाले बॉन्ड को अपनी तरफ खींचने की कोशिश करेगा और इसके ऊपर ट्रिपल डेल्टा पॉजिटिव आ जाएगा इस कार्बन के ऊपर। क्या होता जा रहा है, धीरे धीरे चेन के ऊपर पॉजिटिव चार्ज धीरे धीरे कम होता जा रहा है। फोर्थ कार्बन एटम आते आते ऑलमोस्ट ये जो इंपैक्ट है ये नेग्लिजिबल हो जाता है, क्योंकि साइज मतलब जो डिस्टेंस है वो इतना बढ़ जाता है और चार्ज बहुत छोटा हो जाता है, तो नेग्लिजिबल है। अप टू फोर कार्बन एटम्स ये वैलिड है, इसके आगे वालों पे इंपैक्ट नहीं डालता है। लेकिन इससे हुआ क्या, जो हमारी न्यूट्रल चेन होनी चाहिए थी otherwise due to the availability of that extra electronegative atom in the carbon chain, ये जो चेन है ये पूरी चेन ही पोलराइज हो गई है।
और जो बॉन्ड है वो शिफ्ट हो गया है थोड़ा थोड़ा। That shifting of sigma bonds towards the more electronegative atom is known as inductive effect. Clear है? अब inductive effect का मेन रीजन क्या था भाई? inductive effect का मेन रीजन था हमारा इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का डिफरेंस। ठीक है, अब यहाँ पर जो हमने ये X use किया था, जो हमने ये हेलोजन की तरह मैंने बोला था कि X हमारा हेलोजन को रिप्रेजेंट कर रहा है, ये यूज किया था, ये इलेक्ट्रोनेगेटिव ज़्यादा था। तो ये जो इलेक्ट्रोनेगेटिव है ये इलेक्ट्रॉन एक्सेप्टिंग ग्रुप की तरह काम करेगा, इलेक्ट्रॉन अट्रैक्टिंग की तरह काम करेगा, इसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज़्यादा थी। तो यहाँ पर इसको हम कहेंगे माइनस आई इफेक्ट। क्या कहेंगे? Minus I effect. Inductive effect basically दो तरह का होता है, माइनस आई और प्लस आई। डिपेंड करता है उस एटम पे कि उसकी जो कार्बन के साथ एक एक्स्ट्रा अलग एटम लग गया है कि उसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी कैसी है। अगर एक और हम अज्यूम करते हैं, एग्जांपल ले लेते हैं, मान लो हमारे पास कार्बन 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 की लॉन्ग चेन थी और यहाँ पर हमारे पास कोई एक एटम आ गया, कोई एक ऐसा एटम जिसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी कंपैरेटिवली कम है, कुछ भी मान लो ए मान लिया हमने रैंडम ऐसी, एक है कोई एक ऐसा एटम जिसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी हाइड्रोजन से भी कम है। अगर इसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी हाइड्रोजन से भी कम है, मतलब as compare to A, C वाले की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज्यादा हो गई फिर तो, तो क्या होगा, सी इसके इलेक्ट्रॉन पेयर को अपनी तरफ अट्रैक्ट करेगा, तो इसके पास क्या आ गया, ये इलेक्ट्रॉन लीविंग ग्रुप हो गया, ये तो इलेक्ट्रॉन को छोड़ने के लिए तैयार बैठा है, तो इसके ऊपर डेल्टा पॉजिटिव इलेक्ट्रॉन को छोड़ रहा है और इसका इलेक्ट्रॉन पेयर इसके पास आ गया तो कार्बन पे डेल्टा नेगेटिव। अब ये जो डेल्टा नेगेटिव है, इस कार्बन के ऊपर नेगेटिव चार्ज आने की वजह से ये नेक्स्ट कार्बन के साथ लगे हुए इलेक्ट्रॉन पेयर को रिपेल करेगा, धक्का मारेगा, नेगेटिव चार्ज इसके पास ज्यादा आ गया, तो ये क्या करेगा, ये इस कार्बन एटम के इलेक्ट्रॉन पेयर को धक्का मार देगा, थोड़ा सा पुश लगेगा, जिसकी वजह से इस पे डेल्टा डेल्टा नेगेटिव आ गया। क्लियर बात है? अब इसकी वजह से क्या होगा, ये जो कार्बन है जिसके ऊपर डेल्टा डेल्टा नेगेटिव आया, क्यों, इलेक्ट्रॉन पेयर अब इसकी तरफ शिफ्ट हो गया, बात समझ में आई है? तो वो अब साथ वाले कार्बन के इलेक्ट्रॉन को धक्का मारने की कोशिश करेगा, तो वो यहाँ से इधर को शिफ्ट हो जाएगा, वो double delta negative, triple delta negative. और ये जो हमारे पास आ गया है, यहाँ पर इसके ऊपर क्या आया, पॉजिटिव चार्ज आ गया, तो हम इसको क्या कहेंगे, प्लस आई इफेक्ट। बात समझ में आ गई है? This is inductive effect. अगर हम inductive effect के बारे में ये कहें भाई inductive effect काम कहाँ कहाँ आता है, बहुत सारी रिएक्शंस में जिस टाइम पे एक न्यूक्लियोफाइल आए या इलेक्ट्रोफाइल आए, अब वो कैसे डिसाइड करेगा कि कहाँ पर अटैक करना है। मान लो अगर मैं नीचे वाले प्लस आई इफेक्ट का एग्जांपल ले लेता हूँ, मैं कहता हूँ कोई एक कार्बोकेटाइन आ जाता है। कार्बोकेटाइन क्या था, जिसमें कार्बन के ऊपर पॉजिटिव चार्ज था। अब वो कार्बोकेटाइन किस पे जाके अटैक करने की कोशिश करेगा, कार्बोकेटाइन वहाँ जाके अटैक करेगा जहाँ पे नेगेटिव चार्ज ज़्यादा होगा। तो inductive effect के हिसाब से हम जज कर पाएँगे कि भाई कौन सा जो अगर हमारे पास इलेक्ट्रोफाइल या न्यूक्लियोफाइल आ रहा है वो कौन से वाली जगह पे आके अटैक करेगा। तो वो जो अटैकिंग रिएजेंट्स होंगे वो किसके ऊपर डिपेंड करेगा, inductive effect के टाइप पे, और उसी के बेसिस पे वो हमारा जो फाइनल प्रोडक्ट है वो फॉर्म होगा। ठीक है, डन।